Good evening friends, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आप सबके साथ एक बहुत ही ज़बरदस्त natural hair dye share कर रही हूँ, जो आपके बाल अगर ज़्यादा सफ़ेद भी है तो भी ये आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देगा ही देगा। पहली बार में नहीं देता है तो आप इसे कंटिन्यू रखें, आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं कैसे बनाएंगे। सबसे पहले लेंगे लोहे का बर्तन, उसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच आंवला पाउडर का। मैंने यहाँ पर पाउडर का यूज़ किया है, आप चाहें तो जो ब्लैक आंवला आते हैं उसका भी यूज़ कर सकते हैं, उसे आपको ग्राइंड करना पड़ेगा। ठीक है, प्लीज़ पाउडर कोई भी प्योर कंपनी का लें। मैंने यहाँ पर आपको अलग अलग दो पाउडर दिखे रहेंगे क्योंकि एक मैंने घर में बनाया है, अभी आंवला का सीज़न चल रहा है तो हो सके तो घर में बना के रखें बेस्ट रिजल्ट के लिए, और एक रेडीमेड था। एक बड़ा चम्मच मैंने लिया है आंवला का, आंवला पाउडर का। उसे बिल्कुल जो गैस की कम छोटी फ्लेम पे कम आंच पर इसे हम रोस्ट करेंगे। रोस्ट करने से ये एक डार्क कलर छोड़ता है हमारे बालों के ऊपर। ठीक है, अब इसे हम रखेंगे साइड में। अभी ये काफ़ी गर्म है। अब हम बनाएंगे पहले कंकोशन, क्योंकि जो कंकोशन बनेगा ना वो गज़ब का बनेगा। इसे आप ज़्यादा बनाकर स्टोर करके चाहें तो पंद्रह से बीस दिन फ्रिज में रख सकते हैं। लगाने से पहले आप फ्रिज से बाहर निकाल कर रखें, रूम टेम्परेचर पे आने दें। चाहें तो अपने शैम्पू में डालकर यूज़ करें, ना ही सिर्फ आपके बाल थिक होंगे बल्कि बिल्कुल सिल्की शाइनी स्मूथ भी हो जाएंगे। इस क्योंकि इसमें हम जो चीज़ें डालेंगे गज़ब की डालेंगे। सबसे पहले हम डालेंगे shikakai पाउडर, एक बड़ा चम्मच या फिर दो छोटे चम्मच कह सकते हैं। बिल्कुल छोटे चम्मच है तो दो लेंगे, बड़ा है तो एक लेंगे। shikakai एक नेचुरल क्लींजर होने के साथ साथ बालों को थिक बनाता है, बालों को का सफ़ेद बालों को काला भी बनाता है। उसके बाद डालेंगे एक चम्मच, जितना हमने shikakai डाला था उतना ही हम डालेंगे hibscus के फूलों का पाउडर, गुड़हल के फूलों का पाउडर। ठीक है, hibscus फ्लावर पाउडर। ये भी बालों को थिकनेस देता है, बालों के कलर को डार्क करता है, उसके साथ साथ बालों को सिल्की शाइनी स्मूथ बनाता है। hibscus की जितनी तारीफ़ की जाए उतना कम है। अब डालेंगे इसमें पंद्रह से बीस लौंग। लौंग भी बालों के कलर को डार्क करते हैं, उसके साथ साथ बालों में थिकनेस देते हैं। और अब जबकि थोड़ी ठंड है, अभी तो यहाँ पर ठंड नहीं है, पर अगर आपके यहाँ ठंड है तो लौंग क्या करता है, बालों को गर्माहट देता है, तो ठंड भी, ठंड से भी हमें बचाता है क्योंकि ये तासीर में काफ़ी गर्म होता है। अब हमें इसे अच्छी तरह से बॉईल करना है, पर इसमें हम और एक चीज़ डालेंगे जो कि है flaxseed, जिसे हम अलसी भी कहते हैं। अब ये कितना डालना है, एक चम्मच। जो हमने चीज़ें डाली है, आप सब चीज़ें अपने बालों के लेंथ और वॉल्यूम के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब flaxseed भी है, वो नहीं, वो भी हमारे बालों के सिल्की शाइनी स्मूथ बनाने के साथ साथ बालों में थिकनेस देता है, बालों के कलर को डार्क करता है। अब इसकी एक हम थोड़ी सी पतली सी जेल बना लेंगे। ये देखिए, गैस के फ्लेम को बंद करेंगे और इसे गरम-गरम ही छान लेंगे, क्योंकि अगर इसे बहुत ठंडा करोगे तो छानने में प्रॉब्लम हो जाएगी।
flaxseed को जैसे जैसे रखेंगे उसे आप छान नहीं पाओगे, ठीक है। ये जो ऊपर से flaxseed बच जाए प्लीज़ इसे फेंकें बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि इसमें बहुत सारी जेल होती है। इसे रख दें और जब चाहें फ्रिज में रख दें और जब आपको हेड वॉश करना हो तब इसे अच्छी तरह से ग्राइंड करें, पानी डालकर छान कर अपने शैम्पू में डालें। अब जो हमने आंवला लिया था, रोस्ट किया था, इसमें हम डालेंगे मेहंदी, मतलब हीना। जो भी हीना मेहंदी आपको पसंद हो वो आप डालेंगे, जो आपको सूट करती हो, ठीक है। मैंने यहाँ पर लगभग हीना के डाले थे चार चम्मच, वो मेरे से मिस हो गई है एक क्लिप, सॉरी, ठीक है। मेहंदी डालकर जो हमने कंकोशन बनाया था उससे एक हम स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। यहाँ पर हम आगे का प्रोसेस शुरू करें उससे पहले मैं आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर प्रेस करें, तो जो भी वीडियो डालूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। अगर वीडियो यूज़फुल लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें, अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर करें। देखिए मैंने हीना का कंकोशन अच्छी तरह से बना लिया है। जो हमने जेल बनाई थी वो बच गई है, तो मैंने जैसे इसे कहा कि मैं इसे क्या करूँगी, अपने शैम्पू में मिक्स करके यूज़ करूँगी, तो बालों में dryness बिल्कुल भी नहीं आएगी और शैम्पू से जो नुकसान होता है उससे भी हम बच जाएंगे, ठीक है। वैसे आप इसे जैसे चाहें वैसे यूज़ करें अगर ये बच जाती है तो। और हीना को आप क्या करेंगे, अच्छी तरह से ढक कर रखेंगे, हो सके तो पॉलीथीन से ढक कर रखें, कम से कम छः से सात घंटे ज़रूर रखें, अगर टाइम है तो ओवरनाइट रखें। अब ये हीना कुछ इस तरह से दिखेगी। मैं तो इस हीना को ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए रख देती हूँ, आज दिन में बनाती हूँ, दूसरे दिन रखती हूँ। आप चाहें तो सिर्फ ये अगर हीना भी लगाएंगे तो आप बहुत ही अच्छा सा एक डार्क कलर मिलेगा। पर अब हम यहाँ पर लेंगे indigo पाउडर। देखिए indigo बिल्कुल भी कोई केमिकल नहीं है, ये नुकसान नहीं करता है। हाँ, ड्राई ज़रूर करता है बालों को, ये मैं बिल्कुल मानती हूँ क्योंकि मैं इसे यूज़ करती हूँ। मैंने जो indigo लिया है वो हीना वेदा का है। आपको जो भी indigo सूट करता हो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप वो ले सकते हैं। बहुत सारे कंपनी के indigo आते हैं, हीना वेदा का भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है indigo पाउडर। अब आपको कोई भी प्लास्टिक का या फिर ग्लास का बाउल लेना है, ठीक है। और इसमें आप कितना डालेंगे indigo, अगर आपके बाल कम सफ़ेद है, मैंने बहुत सारे वीडियोस में ये बात बोली है, तो आपने जितनी हीना ली थी उतना ही indigo लेंगे। अगर आपके बाल ज़्यादा सफ़ेद है तो डबल indigo लेंगे, उससे भी ज़्यादा सफ़ेद है तो चार चम्मच हीना में दस चम्मच indigo लेंगे, पर हीना लेंगे ज़रूर, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ पर लगभग चार चम्मच हीना ली थी तो मैंने लगभग आठ से दस चम्मच indigo लिया है। अब गर्म पानी से हम इसकी एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे।
देखिए, indigo बालों को ड्राई करता है, ये बात मैं मानती हूँ, पर ये नेचुरल डाई है तो ये नुकसान नहीं करता है। अगर आप केमिकल वाले कलर लगाएंगे तो नहीं सिर्फ बाल झड़ते हैं, ज़्यादा सफ़ेद हो जाते हैं, बल्कि कोई ना कोई स्किन एलर्जी भी हो सकती है। तो इसलिए मैं आपसे बार-बार कहती हूँ कि कुछ बातों का ध्यान रख के अगर आप indigo को यूज़ करोगे तो आपको बिल्कुल भी कोई भी नुकसान नहीं होगा। अगर आपके बाल indigo से ड्राई नहीं होते हैं तो आप सिर्फ पानी में डालकर भी heena indigo लगा सकते हैं, पर मेरे बाल बहुत ही ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं indigo से और थोड़ा सा सर दर्द भी होता है। मैं इसीलिए इसी तरह ही यूज़ करती हूँ। और हाँ, एक बात, अगर आपको रिज़ल्ट नहीं मिलता है तो आप क्या करेंगे, स्टार्टिंग में पहले एक दिन पहले आप हेड वॉश अच्छी तरह से कर लेंगे, उसके बाद आप साफ बालों में बिल्कुल हीना लगाएंगे, उसके बाद दूसरे दिन indigo लगाएंगे। अगर आपको रिज़ल्ट नहीं मिल रहा है वन स्टेप से तो ये मैंने जो बनाया है ये वन स्टेप heena indigo है। ये मैं मुझे बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलता है वन स्टेप से भी। और ठंड है, थोड़ी सी अभी ठंड है, बहुत ज़्यादा तो नहीं है, तो ये दो दिनों का प्रोसेस थोड़ा सा हेडेक लगता है। तो आप क्या करेंगे, एक दिन पहले हेड वॉश करेंगे, बहुत ही अच्छी तरह से शैम्पू करेंगे, उसके बाद दूसरे दिन इसे लगाएंगे और हल्के गीले बालों में लगाएंगे, हल्का सा बालों को गीला करेंगे, ठीक है। अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एसेंशियल ऑयल। मैंने पहले भी कहा है, अगर आपके बालों सर में दर्द होता है या बहुत ज़्यादा ड्राई बाल होते हैं तो आप हल्का सा एसेंशियल ऑयल डालें, कोई भी। मैंने यहाँ पर लगभग सात से आठ ड्रॉप डाले टी ट्री एसेंशियल ऑयल के और सात से आठ ड्रॉप डाले रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल के, ठीक है। वैसे लेवेंडर एसेंशियल ऑयल भी बहुत ही अच्छा होता है ड्राई बालों के लिए। अब इसकी मिक्सिंग करेंगे बहुत ही अच्छी। जो मैंने हीना बनाई थी वो मैंने इसमें मिक्स कर दी है। मिक्सिंग बहुत ही अच्छी तरह से होनी चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। उसके बाद इसे बहुत ही अच्छी तरह से ढककर, हवा नहीं लगनी चाहिए, इस तरह से ढककर लगभग 10 से 12 मिनट छोड़ेंगे। 10 से 12 मिनट के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेगा। अब इसे एक साफ बालों में लगाना है अच्छी तरह से, जहाँ जहाँ white hair ज़्यादा है वहाँ पर एक थिक लेयर लगानी है। उसके बाद शावर कैप ज़रूर पहननी है, जितनी गर्माहट मिलेगी उतना अच्छा होगा। उसके बाद कम से कम साढ़े तीन से चार, चार से साढ़े चार घंटे रखें। उसके बाद सिर्फ नॉर्मल पानी से वॉश करना है। दो दिनों तक बालों में कुछ भी नहीं लगाना है, ना ही कोई ऑयल ना ही कोई पैक। दो दिनों के बाद बहुत ही अच्छी तरह से ऑयलिंग करनी है, या जो हमने जेल बनाई थी अगर वो बच गई है तो उसमें ऑयल डालकर लगा लें और उसके बाद माइल्ड शैम्पू से वॉश।